हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों आज बात करने वाले हैं AVG logistic limited के बारे में। दोस्तों इस शेयर को मैं क्यों लेकर आया हूं, इसके पीछे तीन मुख्य वजहें हैं, लेकिन आज जो लेटेस्ट न्यूज आई है इसके चलते मुझे इस शेयर को उठाना पड़ा। तो इसमें न्यूज क्या है दोस्तों, तो इस कंपनी को एक सौ छप्पन करोड़ का ऑर्डर मिला हुआ है। किसके लिए? तो वो है रेलवे के पार्सल के लिए, और ये ऑर्डर छः वर्षों के लिए है। तो इस कंपनी का जो मार्केट कैप है दोस्तों, आप ध्यान देना कि चार सौ करोड़ का है। और जो दूसरा कारण है, एक तो हो गया ऑर्डर बुक के बारे में कि इसको डेढ़ एक सौ छप्पन करोड़ का ऑर्डर मिला है। दूसरा जो कारण है कि इसका जो पी है काफ़ी लो दिखाई पड़ रहा है, इलेवन का पी है दोस्तों, टेन और फोर्टी के बीच में इसके इंडस्ट्री का पी फ्लोट करता रहता है दोस्तों। और एक जो दूसरा तीसरा कारण है, माफ़ करना, जो इसका तीसरा कारण है, तीसरा कारण यह है कि इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को लेकर एक रीजन है। इसका कारण यह है कि जो एफ आई आई हैं उनके पास पॉइंट वन एट परसेंट की होल्डिंग थी जून तेईस में, इन्होंने एकाएक अपनी होल्डिंग को इंक्रीज किया है, फोर पॉइंट थ्री फाइव परसेंट थे। ये जो है कि इस कंपनी में को लाने का दूसरा कारण हो गया। लेकिन इसमें एक और बात यहाँ पे दिखाई दे रही है कि जो डी आई आई थे पहले इक्कीस परसेंट हुआ करते थे, अब eight point three nine percent दिखाई पड़ रहे हैं। और जो पब्लिक है उनके पास सेवनटीन से बढ़ के ट्वेंटी सिक्स हो गया है, जो होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे शो हो रहा है। अगर हम देखें कि पब्लिक में क्या कोई बड़े निवेशक भी शामिल हैं, तो यहाँ पे आपको कुछ नाम दिख जाएंगे दोस्तों। यहाँ पे कुछ बड़े निवेशक यानी एच एन आई भी दिखाई पड़ रहे हैं। यहाँ पे आप देखिए कि इसमें जो पहला नाम आता है अर्नोल्ड होल्डिंग लिमिटेड का वन पॉइंट फाइव थ्री परसेंट की होल्डिंग है। साथ में सुनील अग्रवाल जी हैं वन पॉइंट वन सिक्स परसेंट की, एक अच्छे निवेशक हैं सुनील अग्रवाल। उसी के साथ Navratri share trading private limited है वन पॉइंट वन फाइव परसेंट की होल्डिंग के साथ। तो दोस्तों कुल मिला जुला कर कहें तो कंपनी का वैल्यूएशन अच्छा है, लेकिन जिस हिसाब से नाम है इसके बिजनेस के बारे में तो आप समझ ही गए होंगे। मार्केट कैप भी काफ़ी छोटा है तो इसके ग्रोथ के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई है। लेकिन एक बात ध्यान देना है कि जो डेट टू इक्विटी है टू पॉइंट थ्री फाइव है, और कंपनी का जो फेस वैल्यू है, जो स्टॉक का फेस वैल्यू है दस है, आर ओ ई इलेवन और R R O C eleven sorry और आर ओ ई टेन के करीब है, यानी इसे कम से कम ट्वेल्व तो होना ही चाहिए था, लेकिन ये नहीं है। अब हम देखते हैं कंपनी के कुछ परिचय को कि कंपनी क्या काम करती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कंपनी जो इनकॉर्पोरेट हुई थी दो हज़ार दस में, और ये कंपनी रोड ट्रांसपोर्टेशन के साथ साथ वेयर हाउसिंग फैसिलिटी और रेलवे ट्रांसपोर्टेशन का काम करती है और ये कंपनी मल्टीनेशनल कंपनियों के साथ भी काम करती है। और जो इसको प्रमोट करते हैं वो है मिस्टर संजय गुप्ता। मैं इसकी वेबसाइट पे भी आपको ले चलता हूँ और आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। एक बार पहले हम इसके पीएनएल पे चलेंगे, क्योंकि इसके बाद हम चलेंगे वहाँ पे। आप देखिए कि जो पीएनएल है, सेल्स 227 करोड़ थी 2018 में, अभी फ़िलहाल में जो सेल्स है 427 करोड़ हो चुकी है, यानी मोटा मोटी कहें तो सेल्स दो गुना हुई है, बस यही कह सकते हैं, दो गुना से कुछ कम। और जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन इम्प्रूव होता हुआ दिखाई पड़ रहा है और आने वाले समय में भी आप टीपीएम में देख पा रहे हैं कि इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगी। और हम बात कर लें कि कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो यहाँ पे एक बात आप ध्यान देना, डिप्रिसिएशन काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा है, 36 करोड़ का डिप्रिसिएशन दिखाई दे रहा है दोस्तों। इसीलिए कंपनी का जो प्रॉफिटेबिलिटी है थोड़ा सा इसमें डेंट देखने को मिल रहा है, लेकिन तीन वर्षों से लगातार कंपनी अपने प्रॉफिट को इंक्रीज कर रही है, बढ़ा रही है और उसी हिसाब से कंपनी का जो ईपीएस भी है, ईपीएस भी इंक्रीज होता हुआ दिखाई पड़ रहा है तीन सालों से। ये तो हो गया कंपनी के ईयरली रिजल्ट की बात। अब हम क्वार्टरली पे चलते हैं। क्वार्टरली में कुछ चीज़ें डिस्कस करना ज़रूरी होता है, जैसे कि सेल्स है 128 करोड़ की थी मार्च 22 में, अभी फ़िलहाल में 117 करोड़ की है, यानी सेल्स में कोई ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखने को मिल नहीं मिला है तीन सालों में, आप यहाँ पे देख सकते हो। लेकिन नेट प्रॉफिट आप देखिए कि 24 करोड़ था, फिर यहाँ पे आप देखिए कि ये जो है कि एक करोड़ भी नहीं रहा, यहाँ पे आप देख सकते हो। फिर उसके बाद एक करोड़, फिर सत्ताईस करोड़ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। और फिर उसके बाद आप देख सकते हैं कि दो करोड़, फिर वन पॉइंट सेवन टू। अब इसके बाद जो क्वार्टर आने वाले हैं वहाँ पे कंपनी के रिजल्ट सुधरते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। तो आप इसे, अगर आप चाहें तो इसे होल्ड कर सकते हैं। और कब तक होल्ड कर सकते हैं मैं आपको बताऊं कि इसे आप जून ऊन तक होल्ड कर सकते हैं और आपको एक अच्छा रिटर्न बना के देगा। मेरे ख्याल से 50% तक का रिटर्न पोजिशनली आपको मिल सकता है आराम से इस शेयर में, इस स्टॉक में। हालांकि ज़्यादा भी मिल सकता है क्योंकि कंपनी को अब ऑर्डर मिलने लगे हैं। अगर आप इनके क्लाइंट बेस को देखोगे तो आपको चीज़ें समझ में आएगी। एक बार हम पी रेशियो पे चलते हैं और देखेंगे कि इसका जो पी है 11.8 ये मीडियन पी है पाँच वर्षों का, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त माना जाएगा अगर आप इस शेयर में इस प्राइस पे निवेश करते हैं तो 100% तक का भी आपको रिटर्न मिल सकता है। अब एक बार हम इसकी साइट पे चलते हैं और आपको कुछ दिखाने की कोशिश करते हैं। जैसा कि मैंने बताया, संजय गुप्ता जी जो हैं कि इस कंपनी के प्रमोटर हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो, और इनके पास 30 प्लस ईयर का एक्सपीरियंस भी है दोस्तों।
यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हो। उसी के साथ हम अगर बात कर लें कि कंपनी के जो क्लाइंट हैं वो कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इनके जो क्लाइंट हैं उसमें नेस्ले है, यहाँ पे पढ़िए Nestle, ITC, Mondelez, GSK, Amara Raja, Airtel, MRF, Mother Dairy के साथ साथ UltraTech cement, Coca Cola, IGNOU और पतंजलि और बहुत सारे लोग शामिल हैं। उसी के साथ आप यहाँ पे देख सकते हो 500 प्लस वर्क फोर्स इनके लिए काम करती है। 24 इंटू सेवन इनके लिए सर्विस सॉरी सर्विस उपलब्ध है। यहाँ पे ये बातें कर रहे हैं, इनके इनके पास जो वेयर हाउसिंग है, ये कह रहे हैं कि मेरे पास जो है कि 50 वेयर हाउसिंग उपलब्ध हैं और ये सभी फुल्ली कंप्यूटराइज्ड हैं और अच्छे से काम करते हैं। और ये कहते हैं कि हम लीडिंग लीड करते हैं इस सर्विस में। मैं आपको दिखाता हूँ ये जो बात कह रहे हैं। दोस्तों अब हम यहाँ पे आ गए हैं इसके मेन साइट पे, वहाँ तो मैं आपको सिर्फ परिचय दिखा रहा था। यहाँ पे आप देखिए कि ये ट्रांसपोर्टेशन में मार्केट लीडर हैं, ये इनका कहना है, इनकी वेबसाइट पे ऐसा लिखा हुआ है। और ये रेल कार्गो के साथ साथ रोड से भी ट्रांसपोर्टेशन करते हैं और उसी के साथ वेयर हाउसिंग और ट्रांसपोर्टेशन, इन दोनों में इस कंपनी को महारत हासिल है। और वैल्यू एडेड सर्विस भी ये कंपनी प्रोवाइड करती है, यहाँ पे आप देख सकते हो। कॉस्ट एफिशिएंसी है कंपनी के पास, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जैसा कि मैंने बता दिया इनके कौन-कौन से क्लाइंट है, आप पढ़ सकते हो, यहाँ पे देख भी सकते हो। एयरटेल, भेल, कोका कोला, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, फ्लेक्स, एल एन टी फूड और I T C, T N P L, ये सभी कंपनियां इनके जो है कि क्लाइंट हैं। तो दोस्तों ये रहा AVG Logistics limited के बारे में। अगर आपके पास है तो इसे आप होल्ड करिए और इंजॉय कीजिए। कम से कम 25 के पी तक आप इसे इंजॉय कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हालांकि हो सकता है कि आपके पैसे को दोगुना भी कर दे मार्च तक या फिर जून तक। और जो मार्केट कैप है 400 करोड़, इस कारण भी मैं बात कर रहा हूँ। एक बार इसके चार्ट को देखते हैं, प्राइस चार्ट को, तब बात आपको समझ में आ, आएगी। यहाँ पे आप देखिए कि कंपनी में जो है कि बढ़त चालू हो चुकी है और ये लंबे समय तक बनी रहेगी, ये बात ध्यान रखना। अगर आप ख़रीदारी कर रहे हो तो एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ करना, आप यहाँ पे देखना कि ये ट्रेंड लाइन कब से ड्रॉ हो रही है, माफ़ करना, यहाँ पे मैं आपको खींच के दिखाता हूँ।
इस तरह से दोस्तों एक ट्रेंड लाइन आप ड्रॉ करना और देखना कि वीकली टाइम फ्रेम पे कर सकते हो। अगर इस ट्रेंड लाइन को जब तक ये ब्रेक नहीं कर सक-, करता है तब तक आप होल्ड करिए और अधिकतम आप जून तक होल्ड करिए, क्योंकि इसके बाद इसका रिजल्ट ख़राब आना शुरू हो जाता है। और अगर आप चाहते हो तो इसे लंबे टाइम फ्रेम तक भी होल्ड कर सकते हो, क्योंकि प्राइस अप्रिसिएट हो रहा है, डिप्रिसिएट नहीं हो रहा है। तो दोस्तों ये रहा कंपनी के बारे में कुछ न्यूज। कंपनी ज्वाइंट वेंचर भी कर रही है लोगों के साथ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे आपको दिखाई देगा वैल्यू एडेड और वेयर हाउसिंग और ट्रांसपोर्टेशन से संबंधित। इनके पास फ्रेट इनकम पंचानवे परसेंट और वेयर हाउसिंग से पाँच परसेंट का इनकम आता है। मैंने पहले ही आपको बता दिया है, यहाँ पे आप सब कुछ पढ़ सकते हो और देख सकते हो। दोस्तों यहाँ पे पैन इंडिया में 80 प्लस ब्रांचेज मौजूद हैं और सात जोनल ऑफिसेज आपको दिखाई पड़ रही है। दोस्तों।